आप देख रहे हैं बीटी नियोज बिहार, मैं हूँ आपके साथ मिनाख्छी ठाकुर समस्तिपुर जिले के रोश्रा में ड्यूटी के दोरान बीमार परे कोरोना वारियर्स चौकिदार देवी पाश्मान की इलास के दोरान हुई मौद बताया जा रहा है कि मिर्तक कोरोना वारियर्स के रूप में रोस्रा उच्छु विदाले में बने कॉरिंटिन सेंटर में ड्यूटी कर रहे थे रूटी के दोरान ही इनके तब्यत बिगर गई जिसके बाद परिजनों के दोरा उन्हें सदर अस्पताल ले चाया गया जहाँ डॉक्टरों ने डाइबिटीज बताया रिथा किसी अच्छे चिकित सच से इलास की सलाह दी परिजनों ने इस कोरोना वालियर्स का समस्तिपूर के एक नीजी नर्सिंग होम में इलास कराया लेकिन वहाँ भी इनके इलास में सुधार नहीं हुआ जिसके बाद इने पटना आईजी एमेस रेफर कर दिया गया लेकिन लॉकडाउन की वज़े से वहाँ भी भरती नहीं लिया गया अंतबे बेगुसराय के एक अस्पताल में डाइलिसिस के दौरान उन्होंने जिन्दगी से हारमाल ली आपको बता दें कि मिर्तक चौकिदार रोशा थाना शेतर के खेरा गाउं का रहने वाला था वही मिर्तक के परिजनों का रोरों कर बुरा हाल है साथ ही रोशा थाना में भी शोक व्यापत है यह मतलब हायर सेकेंडी पर डिवटी कर रहे थे वहीं पर इनका प्यार फूल गया था जब डिवटी से आयथ हम लोग इनको ले गए सदर अस्पताल तो सदर अस्पताल में इनको जह है सो बोला जो कहीं अच्छा डॉक्डर सा आप इलाज करवाई है इनका डाइविटीज है तो हम लोग ले गए इसी करम में समस्ती पूर उठा गए समस्ती पूर में उन्होंने दवाई दिये उसके बाद इंद्रा गांधी होस्पिटल आईजी एम्स में रेफर किये थे हम लोग वहां गए वहां से लोट के चले आए लोकड़न के कारण महां पर भरती लिया ने वहां से आनेक बाद हम लोग एक बार और समस्ती पूर में ही दिखा है वहां से जब नहीं सुधार पाया तो हम लोग बेगू सराय ले गए बेगू सराय ले जाने के करम में एक दिन चार दिन पर ले आए आए आस्पताल से और फिर आज ले गए औ और वहाँ पर जहासो डायलोसिस के करम में इनका जहासो ध्यान थो गया आप को नोगे हैं? हम उनका लरका हैं क्या नाम होगा? मेरा नाम हडी देव कुमर पासमा ये इनको चीनी की सिकाई थी और ड्यूटी में ही थे कुरंटाइन सेंटर में ड्यूटी में ही थे और चीनी की सिकाई थी मैं समझता हूँ लॉक डाउन के कारण उचित इलाज इनको नहीं मिल पाया पत्तना भी ले जाया गया, दर्भंगा ले जाया गया आई जी एमेस में बरती नहीं लिया लोग बियम सी एच में बरती नहीं लिया और तब किसी तरह से हम लोग पास वगरा बनाके लोकल परसासन से बेगु सराय में नीजी क्लिनिक में भरती करवाए और वो आज एक्सपार कर गए मैं समझता हूँ लॉक डॉन के कारण सही इलाज नहीं मिलने के कारण मैं समझता हूँ इनकी मिलती हो गई सबको होना है लेकिन अगर सही टिर्ट्रमेंट सही वक्त पर मिलता था साथ यह बच सकते हैं क्या नम आपका शुरंदर कुमार सिंग उर्पूना जिलास चीब